Hello friends, welcome to our YouTube channel E Bole Toh English. तो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं top ten one word substitution की। और फ्रेंड्स, ये हमारे एग्जाम में पूछे हुए one word substitution है, तो ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट वन वर्ड दे रखा है कमिटिंग मर्डर इन रिवेंज। और आप लोगों को पता ही होगा रिवेंज मीन्स क्या होता है, यानी बदले में जो मर्डर किया जाता है, किसी का मर्डर कर दिया जाता है किसी के प्रतिशोध में, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो भाई जो रिवेंज में मर्डर किया जाता है उसे हम लोग कहते हैं वेंडेटा। तो इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन दे रखा है उसे हम लोग कहेंगे राइट ऑप्शन, यानी वेंडेटा मीन्स क्या होता है, जो प्रतिशोध में जो बदला लिया जाता है, किसी का मर्डर किया जाता है, तो उसे हम लोग कहते हैं वेंडेटा। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को अपना वीडियो पॉज करना है और राइट ऑप्शन पिक करना है, और आपको लास्ट में कमेंट करना है कि आप कितने क्वेश्चन राइट लिख लें। और अगर मैं आपको टाइम दूंगा पाँच सेकंड का तो कहीं ना कहीं वीडियो लंबा हो जाएगा, तो वो बेफजूल है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा नेक्स्ट वन वर्ड क्या दे रखा है। तो चलिए हमारा नेक्स्ट वन वर्ड दे रखा है the things that can be easily broken, यानी वे वस्तुएं जिन्हें आसानी से तोड़ा जा सके, ब्रोकन किया जा सके, उसे हम लोग क्या कहेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन दे रखा है ब्रिटल। ब्रिटल मीन्स क्या होता है, जो चीज़ नाजुक होती है या फिर कह सकते हैं जो चीज़ भंगुर होती है, उसे हम लोग कहते हैं ब्रिटल। तो इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन होएगा वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और अगर हम लोग इसमें सी नंबर ऑप्शन की बात करें जो कि दे रखा है सेप्टल, तो सेप्टल मीन्स आप लोग पता ही होना चाहिए जो चीज़ नगण्य होती है या फिर कह सकते हैं जो चीज़ सूक्ष्म होती है उसे हम लोग कहते हैं सेप्टल। लेकिन जो इसमें हमारा जो राइट ऑप्शन है वो हमारा बी नंबर दे रखा है ब्रिटल। तो चलिए हमारा नेक्स्ट ओ डब्ल्यू दे रखा है एन अनइम्पॉर्टेंट पर्सन, यानी जो तुच्छ व्यक्ति होता है या फिर कह सकते हैं जो अनइम्पॉर्टेंट पर्सन होता है उसे हम लोग क्या कहेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हमारा जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हमारा बी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, जो कि दे रखा है नन एंटिटी। तो नन एंटिटी मीन्स क्या होता है, जो तुच्छ व्यक्ति होता है या फिर कह सकते हैं जो नगण्य व्यक्ति होता है उसे हम लोग कहते हैं नन एंटिटी। तो इसमें हमारा बी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और अगर हम लोग इसमें सी नंबर ऑप्शन की बात करें जो जो कि दे रखा है नॉन पैरियल, तो नॉन पैरियल मीन्स होता है जो चीज़ बेजोड़ होती है, अद्वितीय होती है, उसे हम लोग कहते हैं नॉन पैरियल। और नोनाजेनेरियन मीन्स आप लोग पता ही होगा जो नब्बे साल का व्यक्ति होता है उसे हम लोग कहते हैं नोनाजेनेरियन। तो इसमें हमारा जो ऑप्शन राइट है वो हमारा बी नंबर है। तो इसमें अगर बात करें एन अनइम्पॉर्टेंट पर्सन तो इसका मीन्स क्या हो जाएगा, नॉन एंटिटी। तो आप लोगों को वीडियो का रिवीजन कर लेना है जिससे आप लोगों को ये वन वर्ड हमेशा के लिए याद बने रहेंगे। तो चलिए हमारा फोर्थ नंबर पर ओ डब्ल्यू दे रखा है expert who scientifically study insect, यानी वह व्यक्ति या फिर कह सकते हैं वो एक्सपर्ट जो साइंटिफिकली स्टडी करते हैं इंसेक्ट के बारे में, यानी जो कीट पतंगों के बारे में अध्ययन करते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं। तो भाई उसे हम लोग कहते हैं इंटमोलॉजिस्ट। तो इसमें हमारा जो सी नंबर ऑप्शन दे रखा है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और फ्रेंड्स, मुझे पता है आप लोगों को दो वर्ड बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करते होंगे, एक इटाइमोलॉजिस्ट और एक इंटमोलॉजिस्ट। तो आप लोग याद रखिए जो इटाइमोलॉजिस्ट होता है वो हमारा कहीं ना कहीं इटाइमो जो दे रखा है वो जो नए नए वर्ड के बारे में कह सकते हैं, जो नए नए वर्ड उत्पन्न करते हैं, नए नए वर्ड डेवलप करते हैं, उसे हम लोग कहते हैं इटाइमोलॉजिस्ट। और जो हमारा जो रखा है इंटोमोलॉजिस्ट, ये कहीं ना कहीं हमारा कीट पतंगों के अध्ययन से होता है, तो उसे हम लोग कहते हैं इंटोमोलॉजिस्ट। तो इसकी आप लोग के पास एक ट्रिक भी है, आप लोग याद रख लीजिए। देखिए इंटमो में आप लोग कर सकते हैं, इंटमो यानी इंटो यानी ईटो, आप लोगों को वॉइस आ रही होगी, इंटमो यानी ईटो। तो भाई कहीं ना कहीं जो कीट पतंगे होते हैं वो बरसात में ईटों में ही पाए जाते हैं। तो आप लोग याद रख लीजिए, इंटमो यानी ईटो, ई एन टी ओ यानी ईटो, और ईटो में कहीं ना कहीं क्या पाए जाते हैं, कीट पतंगे पाए जाते हैं। तो जो इंटोमोलॉजिस्ट होगा वो कहीं ना कहीं कीट पतंगों के बारे में अध्ययन होगा, और जो हमारा इटाइमोलॉजिस्ट होता है वो कहीं ना कहीं नए नए वर्ड को डेवलप करने का अध्ययन होता है, तो उसे हम लोग कहते हैं इटाइमोलॉजिस्ट। तो हमारा इसमें जो सी नंबर ऑप्शन दे रखा है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और अगर हम लोग इसमें बात कर ले डी नंबर ऑप्शन की, जो कि दे रखा है ऑर्निथोलॉजिस्ट, तो कहीं ना कहीं जो पक्षी वैज्ञानिक होते हैं, जो पंछियों के बारे में अध्ययन करते हैं, उसे हम लोग कहते हैं ऑर्निथोलॉजिस्ट। तो इसमें हमारा सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो चलिए हमारा नेक्स्ट ओ डब्ल्यू दे रखा है, one who pretends to be what he is not, यानी वह व्यक्ति जो दिखावा करता हो, बहुत ज़्यादा दिखावा करता हो बल्कि वो वैसा हो ना, यानी जो बहुत ज़्यादा दिखावा करता हो और वास्तव में वैसा ना हो, उसे हम लोग क्या कहेंगे, यानी कहीं ना कहीं जो बहुत ज़्यादा पाखंडी होता है उसे हम लोग कहते हैं हिपोक्राइट। तो हमारा जो ए नंबर ऑप्शन दे रखा है हिपोक्राइट मीन्स क्या हो जाएगा, जो बहुत ज़्यादा पाखंडी होता है, जो अपने आप को बहुत ज़्यादा दिखावा करता है बल्कि असलियत में वैसा नहीं होता, तो उसे हम लोग कहते हैं हिपोक्राइट। तो इसमें हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और ऑप्टिमिस्ट पेसिमिस्ट आप लोग पता ही होगा, ऑप्टिमिस्ट क्या होता है, जो आशावादी होता है, और पेसिमिस्ट क्या होता है, जो निराशावादी होता है। और मैंने आप इसमें ट्रिक बताई थी, ऑप्टी क्या किया था, आपत्ति, और आपत्ति में लोग सभी क्या करते हैं, आशा की ओर देखते हैं। तो आपत्ति में सभी लोग क्या करेंगे, आशा की ओर देखेंगे। और पेसिमिस्ट यानी पेशी से हम लोग याद आ रही थी परेशानी, और परेशानी में कहीं ना कहीं लोग क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा निराशावादी होते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं पेसिमिस्ट। और ऑप्टिमिस्ट क्या हो जाएगा, जो आशावादी होंगे। तो चलिए हमारा इसमें ए नंबर ऑप्शन राइट था। तो चलिए हमारा नेक्स्ट ओ डब्ल्यू दे रखा है, आप पेपर या फिर कह सकते हैं स्टोरी या फिर poem first written out by hand, यानी कह सकते हैं जो पेपर या फिर कोई स्टोरी या फिर पोएम जो हाथों के द्वारा लिखी गई हो, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे। तो उसमें बहुत से लोग ए नंबर ऑप्शन पिक कराएंगे, जो कि हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन दे रखा है मैन्यूस्क्रिप्ट, वो हमारा क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन हो जाएगा। क्योंकि हैंडीक्राफ्ट मीन्स होता है जो चीज़ हस्त निर्मित होती है उसे हम लोग कहते हैं हैंडीक्राफ्ट, यानी ये हस्त निर्मित कोई भी चीज़ होती है। लेकिन अगर बात करें मैन्यूस्क्रिप्ट, तो वो कहीं ना कहीं जो कह सकते हैं जो चीज़ लिखित रूप में हम लोग किसी पेपर में देते हैं या फिर कोई पोएम लिखते हैं, उसे हम लोग कहते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट। तो इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा वो राइट हो जाएगा, यानी हस्त लिखित जो होता है उसे हम लोग कहते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट, और जो हस्त निर्मित होता है उसे हम लोग कहते हैं हैंडीक्राफ्ट। तो इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और अगर आप लोग बात कर लें थेसिस की, तो थेसिस कहीं ना कहीं किसी चीज़ का जो निबंध होता है या फिर जो प्रसंग होता है उसे हम लोग कहते हैं थेसिस। तो इसमें हमारा जो बी नंबर ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा।
तो चलिए हमारा नेक्स्ट ओ डब्ल्यू दे रखा है a place where money is coined, यानी वह स्थान जहाँ पर आ, कह सकते हैं पैसों को छापा जाता है, पैसों को ढाला जाता है, सिक्कों को ढाला जाता है, उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो उस स्थान को भाई मैं वन वर्ड करवा चुका हूँ, उसे हम लोग कहते हैं मिंट। तो इसमें हमारा बी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। यानी मिंट मीन्स क्या होता है, जहाँ पर सिक्कों को या फिर कह सकते हैं जहाँ पर मनी को प्रिंट किया जाता है उसे हम लोग कहते हैं मिंट। तो चलिए हमारा नेक्स्ट ओ डब्ल्यू दे रखा है one who sneers at the aims and belief beliefs of his fellow man. तो फ्रेंड्स अगर हम लोग इसमें राइट ऑप्शन की बात करें तो उसे हम लोग कहते हैं सिनिक। सिनिक मीन्स क्या होता है, जो निंदक होता है या फिर जो मानव देशी होता है या फिर किसी का जो दो, दोष ढूंढ लेता है उसे हम लोग कहते हैं सिनिक। तो फ्रेंड्स इसमें हमारा जो डी नंबर ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। और अगर बात करें हमारा इसमें ए नंबर ऑप्शन जो कि दे रखा है क्रिटिक, तो क्रिटिक मीन्स आप लोग पता होना चाहिए जो क्या होता है, आलोचक होते हैं उन्हें हम लोग कहते हैं क्रिटिक। तो इसमें हमारा जो डी नंबर ऑप्शन दे रखा है वो क्या हो जाएगा, हमारा राइट हो जाएगा। तो चलिए हमारा नेक्स्ट ओ डब्ल्यू दे रखा है the process by means of which plants and animals breathe. तो फ्रेंड्स इसमें अगर राइट ऑप्शन की बात करें, आप लोगों को ये बहुत आसानी से आता भी होगा क्योंकि आपने इसे बहुत बार पढ़ा होगा अपने बायोलॉजी में। तो इसे हम लोग कहते हैं रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन मीन्स क्या होता है, जो एनिमल या फिर जो प्लांट जिस प्रोसेस के थ्रू सांस लेते हैं या फिर ब्रीथ लेते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग कहते हैं रेस्पिरेशन। तो इसमें हमारा ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो चलिए हमारा जो लास्ट और जो हमारा लास्ट ओ डब्ल्यू दे रखा है वो दे रखा है property inherited from one's father और एंसेस्टर्स। तो फ्रेंड्स अगर इसकी बात करें, यानी जो पिता के द्वारा या फिर कह सकते हैं जो पूर्वजों के द्वारा हमें प्रॉपर्टी प्राप्त होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, यानी जो पैतृक संपत्ति होती है उसे हम लोग क्या कहेंगे। तो भाई इसमें हमारा जो ए नंबर ऑप्शन दे रखा है पैट्रीमनी, वो हमारा क्या हो जाएगा, राइट ऑप्शन हो जाएगा। यानी पैट्रीमनी मीन्स क्या होता है, जो पैतृक संपत्ति होती है उसे हम लोग कहते हैं पैट्रीमनी। तो इस प्रकार हमारा जो ए नंबर ऑप्शन था वो राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार हमारे ten one word substitution complete हो गए। और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों में शेयर जरूर कर देना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब करना हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।